हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका और एक नए लेसन के अंदर। और आज के इस लेसन के अंदर हम सीखने वाले हैं इफ़ एल्स। तो यहाँ पर जल्दी से एक फोल्डर बनाते हैं, इफ़ एल्स इसको नाम देते हैं, और इसके अंदर करते हैं if else dot go package main func main. अब यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर बेसिकली इफ़ एल्स यूज़ करना है, जो कि हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर होते हैं और उसी तरह से गो के अंदर भी है, लेकिन थोड़ा सा सिंटैक्स अलग है इसका। तो इसको समझते हैं। सबसे पहले एक वेरिएबल बनाता हूँ मैं एज एटीन, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, चेक करेंगे इफ़, मुझे चेक करना है कि ये एज, ये जो पर्सन है ये अडल्ट है या नहीं है। सो, यहाँ पर इफ़ आपको लिखना है, उसके बाद कोई भी करली ब्रैकेट्स वगैरह नहीं देना है। यहाँ पर आपको चेक करना है age is equal to greater than और इक्वल टू एटीन, ठीक है, ऐसे करेंगे। और उसके बाद ये जो करली ब्रैकेट्स है उसको ओपन करना है और यहाँ पर मैं लिखूँगा F M T print line और यहाँ पर करते हैं पर्सन इज़ एन अडल्ट, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं। सो, यहाँ पर जल्दी से मैं इसको रन करके आपको दिखाता हूँ। सो, यहाँ पर करते हैं गो रन सिक्स और यहाँ पर if else dot go enter करते हैं और आप देख सकते हो पर्सन इज़ एन अडल्ट. अगर मैं इसको कम करता हूँ, सिक्सटीन करता हूँ फॉर एग्जांपल, और इसको अगर फिर से रन करते हैं तो कोई भी प्रिंट यहाँ पर नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर हम गए नहीं, उसके बाद कोई कोड है ही नहीं, राइट। सो इस तरह से जो सिंगल लूप है उसको हम यूज़ करते हैं। अभी यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि अगर एज एटीन से कम है तो यहाँ पर कुछ प्रिंट हो जाए, तो उस केस में हम एल्स यूज़ कर सकते हैं। सो एल्स इस तरह से लिखना है, अगेन यहाँ पर इस तरह से करली ब्रैकेट्स ओपन करने हैं और यहाँ पर मैं क्या करूँगा ना, इसको पेस्ट करूँगा और यहाँ पर यहाँ पर करते हैं इज़ नॉट एन अडल्ट, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं, स्पेस थोड़ी सी हटा देते हैं। तो आप देख सकते हो किस तरह से हमारा यहाँ पर इफ़ एल्स दिख रहा है, कोई करली ब्रैकेट यहाँ पर कोई राउंड ब्रैकेट नहीं है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पर अगर करते हैं तो आप देख सकते हो person is not an adult, right, ये भी काम कर रहा है। अब ये हुआ इफ़ एल्स. हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं ना, एल्स इफ़ जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पर उसको कर लेते हैं, तो मैं यहाँ पर एज का ही एग्जाम्पल लेते हैं। सो यहाँ पर मैं इसको लिखूँगा और यहाँ पर मैं चेक लगाऊंगा इफ़, ठीक है, पहला चेक ऐसा लगाते हैं कि if age is greater than और इक्वल टू 18, तो यहाँ पर करते हैं सेम चीज़ हमें करनी है। सो मैं यहाँ से इसको कॉपी पेस्ट करूँगा, ठीक है, यहाँ पर इसको अनकमेंट कर लेते हैं। सो ये अगर ऐसा है तो ये पर्सन अडल्ट है। अगर यहाँ पर करते हैं एल्स इफ, देखिए ये भी हम कर सकते हैं। यहाँ पर हमें डालना पड़ेगा ये वाला आ, जो कंडीशन है, एज अगर है ग्रेटर देन और इक्वल टू ट्वेल्व, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको मैं जल्दी से पेस्ट कर लेता हूँ, पर्सन इज टीनेजर, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं। और यहाँ पर करेंगे एल्स, ठीक है, अगर ये भी कंडीशन अगर नहीं है तो यहाँ पर क्या करेंगे, पर्सन इज ए किड, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं। और इसको अगर मैं करता हूँ रन तो आप देख सकते हो पर्सन इज टीनेजर, क्योंकि 16 यहाँ पर है। अगर मैं 10 कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पर्सन इज ए किड, ठीक है। इस तरह से आप इफ, एल्स इफ, एल्स या फिर या फिर यहाँ पर मल्टीपल एल्स इफ भी आप यूज़ कर सकते हो अगर मल्टीपल कंडीशंस आपके पास है तो, ठीक है। तो इस तरह से हम जो इफ एल्स जो है उसको यूज़ करते हैं गो के अंदर। और यहाँ पर और एक चीज़ नोटिस कीजिए कि अगर हम आ, कोई पैकेज, इंपोर्टेड पैकेज अगर यूज़ नहीं कर रहे हैं तो वो कंपाइलर हमें कंप्लेंट करेगा, वो अलाउड नहीं है। तो आप अगर सेव करते हो तो ऑटोमेटिकली ये जो इंपोर्ट है वो डिलीट हो जाएगा। देखिए सेव, तो देखिए गायब हो गया। ये जो एक्सटेंशन हमने इंस्टॉल किया था ना, वो सारी मैजिक हमारे लिए कर रहा है। अभी इफ एल्स के अंदर हम लॉजिकल ऑपरेटर्स भी यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास समझ लेते हैं कि यूज़र है, ठीक है, यूज़र, और यहाँ पर करते हैं रोल करते हैं, ठीक है। समझो यूज़र, यूज़र का जो रोल है वो समझ लेते हैं कि एडमिन है, ठीक है। और उसके बाद और कोई परमिशंस वगैरह है, और उसके बाद समझ लेते हैं कि यहाँ पर और कोई वेरिएबल है, फॉर एग्जांपल हैज़ परमिशंस, ठीक है। सो यहाँ पर ये बुलियन वैल्यू है तो मैं यहाँ पर करता हूँ ट्रू, ठीक है। ऐसा अगर है, अगर ये दो कंडीशंस हमें चेक करनी है तो वो हम लॉजिकल ऑपरेटर्स जो है उसकी मदद से कर सकते हैं। सो यहाँ पर मैं चेक करूँगा if role is equal to admin, देखिए यहाँ पर डबल इक्वल दिया हुआ है, ठीक है, डबल इक्वल चाहिए होता है कंपेयर करने के लिए। सो एडमिन, और यहाँ पर करते हैं और, ठीक है, ये जो और है लॉजिकल और यहाँ पर देंगे और हैज़ परमिशन, हैज़ परमिशंस। अगर ये इनमें से कोई भी कंडीशन अगर ट्रू हो जाती है, क्योंकि और हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर इस ब्लॉक के अंदर का कोड यहाँ पर एग्जीक्यूट होना चाहिए। सो यहाँ पर करते हैं F M T print line और यहाँ पर करते हैं यस, ठीक है।
इसको रन करके देखते हैं तो आप देख पाओगे यहाँ पर जो एस है वो दिखा रहा है। यहाँ पर अगर परमिशन को अगर फॉल्स भी करता हूँ ना तभी भी ये दिखेगा, क्योंकि और ऑपरेटर हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये, ये दिखेगा। यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, एंड ऑपरेटर जो है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो एंड जब भी हम यूज़ करते हैं तो दोनों जो कंडीशंस है वो ट्रू होनी चाहिए, तभी यहाँ पर हम इसके अंदर आ पाएंगे। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो रोल तो एडमिन है, लेकिन हैज़ परमिशंस जो है ये फॉल्स है, इसका मतलब हम यहाँ पर अंदर नहीं आने चाहिए। रन करके देखते हैं इसको। सो, आप देख सकते हो कोई भी यहाँ पर येस जो है वो प्रिंट हुआ नहीं है, इसका मतलब ये जो कंडीशन है हमारी ये काम कर रही है, ठीक है। सो, इस तरह से लॉजिकल ऑपरेटर्स भी आप इफ एल्स के अंदर यूज़ कर सकते हो। इसके बाद इसका और एक फीचर है, हम वेरिएबल जो है ना डायरेक्टली इफ़ के अंदर डिक्लेयर कर सकते हैं। कैसे, देखिए यहाँ पर मैं करूँगा इफ़ और यहाँ पर करेंगे एज इज इक्वल टू 15, ठीक है। यहाँ पर ही डायरेक्टली मैंने डिक्लेयर कर लिया और उसके बाद सेमी कॉलन देके यहाँ पर आगे कंडीशन में लिखूंगा। आ, ये काफ़ी कूल है, देखिए age is equal, is greater than 18, ठीक है, या फिर ऐसे करते हैं इक्वल और, अ, ग्रेटर, अगर ऐसा है तो यहाँ पर करो F M T print line और यहाँ पर करते हैं, अ, पर्सन इज एन अडल्ट, ठीक है। अ, और यहाँ पर इसकी एक खासियत ये है कि ये जो वेरिएबल है ना ये डिक्लेयर किया, ये हम इफ़ के अंदर डायरेक्टली यूज़ भी कर सकते हैं। सो ये इसके अंदर भी यूज़ हो पाएगा। तो यहाँ पर मैं एज को प्रिंट भी कर लेता हूँ, ठीक है। और अगर हमारे पास एल्स इफ़ है तो वो उसके अंदर भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पर आप कर सकते हो else if age, uh, is greater than और इक्वल टू, uh, 12, तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर मैं इसको करता हूँ प्रिंट और यहाँ पर करते हैं इज टीनेजर, ठीक है। और एज को यहाँ पर भी क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं। चलिए इसको रन करके देखते हैं। सो यहाँ पर रन अगर करते हैं तो आप देख सकते हो पर्सन इज टीनेजर, क्योंकि 15 उसकी एज है। यहाँ पर अगर मैं करता हूँ 20, सो अब देखिए क्या होगा, यहाँ पर पर्सन इज एन अडल्ट 20 यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि we can declare a variable inside if construct, ठीक है। ये एक चीज़ है, ये आपको याद रखनी है। बहुत बार आपके कोड के अंदर अगर ऐसा सिंटैक्स मिलेगा तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए इसको भी करते हैं कमेंट। अभी फाइनली यहाँ पर और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Go doesn't, does not have ternary operator, ठीक है। गो के अंदर टर्नरी ऑपरेटर नहीं है। आपको अगर उस टाइप का कुछ करना है चेक तो आपको नॉर्मल जो इफ एल्स जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। You will have to use normal इफ़ एल्स, ठीक है। एटलीस्ट ये जो वर्जन हम 1.22 यहाँ पर जो है हमारा गो का वर्जन, उसके अंदर अभी तक टर्नरी ऑपरेटर जो है वो सपोर्टेड नहीं है। हो सकता है कि शायद फ्यूचर में ये सपोर्ट आ जाए, इसके अंदर लैंग्वेज के अंदर ऐड हो जाए, लेकिन अभी के लिए नहीं है, ठीक है। तो आपको याद रखना है इफ़ एल्स आपको यूज़ करना है उस केस में। चलिए, उम्मीद करता हूँ कि आपको इफ़ एल्स के बारे में समझ में आया होगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, और मैं आपसे मिलता हूँ एक नए लेसन के अंदर। तब तक के लिए हैप्पी कोडिंग।